परवीन, इनसे हमारा कोई पर्सनल रिश्ता नहीं था, इनसे हमारा सिर्फ एक रिश्ता है और उस रिश्ते को शायद समझने के लिए आपको दिमाग से नहीं बल्कि यहां दिल में सोचना पड़ेगा। दिल से यूं सोचना पड़ेगा कि शाहीना परवीन एक आम Jharkhand की वासी हैं, एक ऐसी Jharkhand की वासी हैं जिनकी प्रशासन में कोई पहुंच नहीं है। शाहीना परवीन को इंसाफ मिलना या उनके लिए इंसाफ की लड़ाई लड़ना यह सिद्ध करता है कि हमारी लड़ाई किसी CO से नहीं है, किसी अंचलाधिकारी से नहीं है, किसी विशेष शख्स से भी नहीं है। हमारी लड़ाई है इस भ्रष्ट तंत्र से, इस भ्रष्ट सिस्टम से। हमारी लड़ाई है उस नाइंसाफी से जो आम आदमी के साथ हो रही है। जो संदेश या जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि हमारी लड़ाई तो CO के साथ पर्सनल लड़ाई है, कुछ खास अंचलाधिकारियों के साथ पर्सनल लड़ाई है, इसमें पर्सनल कुछ भी नहीं है। ये शायद हां ये पर्सनल है क्योंकि ये मामला Jharkhand का है और Jharkhand हमारा है, हम Jharkhand वासी हैं, तो इस लड़ाई को तो हम लड़ेंगे। अब इसके लिए हमें किसे भी दुश्मन बनाना पड़े, हमें उससे कोई गुरेज नहीं है। कुछ चीजें पर्दे में अच्छी लगती हैं, कुछ सच हैं जो पर्दे में ही अच्छे लगते हैं। ईमानदारी और बेईमानी, इन दोनों के पीछे बस एक पर्दा होता है। अगर पर्दे को हटा दिया जाए तो ईमानदार बेईमान हो जाता है, पर्दे को लगा दिया जाए तो बेईमान ईमानदार हो जाता है। खैर, बातें बहुत सारी हैं, बात निकलेगी तो दूर तक लग जाएगी, लेकिन अभी फिलहाल सवाल यही है कि आखिर कार्रवाई कब होगी। राज्य के भ्रष्ट अंचल अधिकारियों के खिलाफ News11 Bharat ने एक मुहिम चलाई और हम चले थे अकेले ही जानिबे मंजिल, मगर लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। कुछ यूं ही हमारी मुहिम के साथ भी हुआ। पहले वामदल हमारे साथ आए और अब मांडर विधायक बंधु तिर्की भी हमारी इस मुहिम के साथ आ गए हैं। कैसे, इस रिपोर्ट के जरिए पहले देख लीजिए। मांडर विधायक बंधु तिर्की ने राज्य के तमाम भ्रष्ट अंचल अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। उनका मानना है कि ऊपर बैठे अधिकारी कुछ भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई कर महज आईवाश कर लोगों का ध्यान भटकाने की कोशिश करते हैं, जबकि कार्रवाई तमाम भ्रष्टाचारियों के विरुद्ध होनी चाहिए।
तो CO का जो क्रियाकलाप है, ऐसे भी हम लोग देखते हैं कि उसके उनके कांके के CO के बारे में और भी Ranchi जिला के कई एक CO के बारे में, तो जो भी इस तरह के अंचलाधिकारी हैं उनके खिलाफ अविलंब जो कार्रवाई होनी चाहिए। यहाँ जो आपके विभागीय प्रधान सचिव है उसको संज्ञान में ले करके इसको इस पर कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे वो कांके का क्यों ना हो, कि नगड़ी का क्यों ना हो, चान्हो का क्यों ना हो, अनगढ़ा का क्यों ना, नामकुम का, जो भी एक लोगों का कई बातें जब सामने आता है तो इस पर संज्ञान लेकर के इसको कार्रवाई इस पर लोगों को होनी चाहिए।
उन्होंने कहा कि ऊपर बैठे अधिकारी अपने अधीनस्थ काम करने वाले कुछ अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई कर अपना पल्ला झाड़ लेते हैं, जबकि कार्रवाई ऊपर बैठे अधिकारियों के विरुद्ध भी होनी चाहिए। बहुत जल्द वो इस मामले में मुख्यमंत्री से मुलाकात कर उन्हें पूरे प्रकरण से अवगत कराएंगे।
एक्शन मिलना चाहिए। मैं इसके लिए भी माननीय मुख्यमंत्री से मैं मिलूंगा और पूरे चीज़ों को मैं बतलाने का काम करूंगा और इस पर कार्रवाई करने के लिए उनसे हम आग्रह करेंगे।
News11 Bharat की मुहिम को पहले ही कई राजनीतिक और गैर राजनीतिक संगठनों का साथ मिल चुका है। इसी कड़ी में नया नाम है मांडर विधायक बंधु तिर्की का, जो इस वक्त सरकार के साथ है। उम्मीद की जानी चाहिए कि बहुत जल्द कानून की लाठी भ्रष्टाचारियों पर बरसेगी। कैमरा पर्सन सुशील के साथ आकाश भार्गव, News11 Bharat, Ranchi. तो हम तो लगातार उम्मीद यही कर रहे हैं कि भ्रष्टाचारियों पर लाठी पड़नी चाहिए। आज एक मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सहयोगी आकाश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले हम हमारे मेहमान का रुख करते हैं। सुशांतो मुखर्जी साहब जुड़े हुए हैं हमारे साथ, मासस से ताल्लुक रखते हैं सुशांतो साहब। सुशांतो साहब काफी करीबी से नजर रख रहे थे जब हमने इस सीरीज की पहला एपिसोड चलाया था उस समय से, और आज जब हम यहां तक पहुंचे हैं तब भी आज हमारे साथ सुशांतो दा जुड़े हुए हैं। सुशांतो दा, सीधी सी बात यह है कि खबर दिखाने का मकसद एक सिंपल सा है। मकसद यह है कि भाई हम तो लोकतंत्र के चौथे खंबे हैं, जो वो जगह है जहां पर सबसे ज्यादा दर्द है लोगों को, वो जगह जहां पर जो बजबजा उठी है बिल्कुल, हमने वहां पर वार किया। एक अंचल अधिकारी, आप आपकी जमीन है, कई ऐसे मामले हमने दिखाए कि लोग सो करके उठ रहे हैं और पता चल रहा है अगले दिन कि भाई उनकी जमीन बिक गई है। जैसे देवघर में हमने दिखाया, हमने दिखाया कि सरिया गिरिडीह में किस तरीके से CO खुद बोल रहे हैं, गिरिडीह के CO, कि भाई तीन लाख लिया है घूस में, गाड़ी ली है। तो हमने देवघर CO के तोते के बारे में दिखाया, हमने सरिया में दिखाया कि कैसे मैडम घूसखोरी करती हैं और उनके हस्बैंड को उन्होंने एजेंट बना रखा है कि गैर मजरूआ जमीन तक की म्यूटेशन हो जाएगी, दो तीन हजार, पांच हजार, दस हजार जो भी लगना वो लगेगा, और ऐसा पूरा एक सिस्टम हमने दिखा दिया। लेकिन सवाल यह है कि हमने सब कुछ दिखाया है, पर जो भू राजस्व विभाग है, ईमानदार भू राजस्व विभाग है, कार्रवाई नजर नहीं आ रही है। और जब कार्रवाई करने की बात आती है तो हेहल अंचलाधिकारी पर कार्रवाई हो जाती है। क्यों? क्योंकि इस पूरे सिस्टम में हेहल अंचलाधिकारी फिट नहीं बैठ रहे थे। क्यों? हेहल अंचलाधिकारी के खिलाफ हमने देखा कि दो रिपोर्ट जारी हुई। पहली रिपोर्ट प्रमंडलीय आयुक्त ने की, जारी की, उसमें यह था कि भाई CO की भूमिका इसमें संदिग्ध नहीं है, उन्होंने क्लीन चिट दे दी। दूसरी रिपोर्ट डीसी की तरफ से थी, डीसी की रिपोर्ट में संदेह जाहिर किया गया कि हां संभव है, संभव है उनकी संलिप्तता होनी चाहिए। तो ये किस तरीके की कार्रवाई है? एक आंख में सुरमा लग रहा है, एक आंख में काजल लग रहा है, अगर होना है तो सबके खिलाफ कार्रवाई हो। सुशांत दा
जी, आप कांके के CO के साथ बात कर रहे हैं, नहीं कांके CO।
हम्म
जी देखिए, ये जितने भी आप अंचल अधिकारी देख रहे हैं, ये एक ही काम करते हैं, यहाँ का जो हल्का कर्मचारी होते हैं उनके ऊपर दबाव बनाते हैं। देखिए, अंचल जो हल्का कर्मचारी है उनका काम है, अगर हमारी जमीन है तो वो रिपोर्ट देंगे और सारा काम सीआई का है।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहां पर क्या हो गए, उल्टा, ना सीआई स्पॉट में जाते हैं ना कुछ। इन्होंने घर में बैठ के ही उनकी लेन देन की तय होती है कि लेन देन जब तय हो जाए उसके बाद ही रिपोर्ट बनेगी।
हम्म।
हम आपको बता दें कि हम लोग कोई ऐसा अंचल नहीं है Ranchi जिला के अंतर्गत जिस पर हम लोग जाते नहीं है।
हम्म।
हमने देखा कि अगर आप जाति प्रमाण पत्र भी बनाना है आपको तो उस पर भी आपको भारी रकम देने पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
आप सोचिए, एक एक मुंडा मुंडा लड़का हमारे साथ, हम देखे ये है हल्की बात है, उन्होंने जाति प्रमाण पत्र बनाने गए तो उनको इसलिए रिटर्न कर दिया गया कि भाई इसमें तुम्हारा तो नाम नहीं है, खतियान है बत्तीस का और 20 साल का लड़का उस खतियान को ले जा रहे हैं, उसका वो अधिकार मांग रहा कि इसके अंदर तुम्हारा कहां कुछ है, तुम्हारा बाप दादा का नाम कौन आला हम लोग नहीं जानते।
हम्म। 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 हम्म।
अब बताइए, ये Jharkhand अलग होने से पहले ये दिक्कतें नहीं थी, Jharkhand बनने के बाद भी दो चार साल तक देखे कि ये दिक्कतें नहीं थी, क्योंकि कोई भी जाए, अगर स्टूडेंट कोई जाते हैं तो उसे तुरंत एक दस रुपया का फॉर्म मिलते थे और उनका सारा चीज बन जाते थे, और अधिकारी जो इच्छुक उनको बुला के फिर उसको देते थे, क्योंकि उनकी नौकरी की बात है, आगे की काम है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जब से ये लूटखंड तैयार हुआ है हमारे Jharkhand, ये लूट के जो सीमाएं पार कर गई, तब से हम देख रहे कुछ नहीं।
हम्म।
आप सारे सीआई, सारे CO और अंचल अधिकारी, इस पर जांच होने की जरूरत है। अगर जांच हो तो हमें लगता है कि बहुत भारी रकम ये सिर्फ इतने बड़े घोटाला दिखेंगे जो हमारे राज्य में लगता कभी नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। पर सारे CO जो हैं वो तो बोलते हैं कि भाई हम ऊपर तक हिस्सा देते हैं, आखिर ऊपर कौन बैठा है?
देखिए आप आप कर्मचारी को पूछें तो कर्मचारी बोलेगा तो हम तो लेंगे, इसलिए क्योंकि हमको ऊपर वाले को देना है।
हम्म। हम्म।
मतलब कर्मचारी के ऊपर कौन है? हल्का कर्मचारी के ऊपर सीआई या CO है।
हम्म। हम्म।
आप सीआई से पूछिए तो साहब का नाम लेंगे, सब साहब बोलते, लेकिन साहब कौन है?
हम्म। हम्म।
देखिए, सबसे बड़ी यहाँ दिक्कतें हैं कि यहाँ डीसी साहब जो हमारे हैं, इनकी क्या दिक्कतें आ जाती है।
हम्म।
सबसे बड़ी चीज है कि अगर सोचिए किसी ने अंचल अधिकारी के पास गए कोई काम करवाने, जो दे, देरी और लेट नसीब हो रहे, चाहे उससे नहीं करने चाह रहे हैं, चाहे कोई और की बात है, तो पूरे अधिकार हो जाते कि डीसी के पास आप चिट्ठी दे सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आपने जो डीसी के पास जो चिट्ठी दिए, वो चिट्ठी देने के बाद वो चिट्ठी कहां गए आप खोजने जाएंगे तो खुद नहीं मिलेंगे।
हम्म।
तो इस पे क्या होता है कि 90 डेज का जो टाइम पीरियड है वो तो CO और सीआई और कर्मचारी के लिए बड़ा बढ़िया बन जाता है।
हम्म। हम्म।
कंप्लेन तुम वहां किया, जाओ वहां से काम करवा लो।
हम्म।
अब उसे अब उसे अब इस तरह से काम करने के बाद डीसी के पास बोलने के, आप आरटीआई करके देख लीजिए, कोई केस की मामला अगर है आप आरटीआई करके देख लीजिए, आरटीआई में आपको जवाब नहीं मिलेगी, आपने थक जाएंगे, उसके ऊपर भी आप आगे काम कीजिए, कुछ नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब नहीं होगा तो वो हार जाते हैं।
हम्म।
अगर कोई भी जमीन की मामला रहे, अगर 10 कट्ठा जमीन पर मामला सोचिए जमीन माफिया के साथ और इस सब CO सीआई के चंगुल में कोई फंस गए, तो अगर उनके पास पैसा नहीं है तो उनका 2 कट्ठा जमीन करीब उसको ले गए उन लोग जमीन कारोबारी, और उससे पैसे बटेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। दादा एक एक देखिए तकनीकी पक्ष देखिए आप, एक CO है, मैं एक सिंपल से एक उदाहरण दे रहा हूं, ठीक है। मुझे एक जम, मैं एक आम आदमी हूं, मुझे एक जमीन की म्यूटेशन करवानी है, मैं CO के पास गया, CO ने खुद तो नहीं हूं, अपने दलाल के माध्यम से मुझे कहा कि भाई इतने पैसे चाहिए तो ही म्यूटेशन होगा।
जी।
मैं थक हार करके डीसी के पास गया, डीसी बोले कि ठीक है मैं CO को शोकॉज जारी करता हूं कि क्यों नहीं। डीसी उसमें क्या कर सकते हैं, डीसी ज्यादा से ज्यादा आदेश दे सकते हैं CO को। CO के पास अधिकार है कि वो तो उस जमीन में पचास खामियां निकाल सकते हैं। मेरी मेरी खुद की जमीन है जिसमें कोई खामी नहीं है, लेकिन वो उस पोजीशन पर बैठे हुए हैं कि वो पचास खामियां निकाल सकते हैं, और मैं पूरी जिंदगी चक्कर लगाता रहूं तो भी मेरी जमीन का म्यूटेशन नहीं होगा।
देखिए, आपको बता दें कि कानूनी रूप से जो है, जो हल्का कर्मचारियों को जो ताकत दी गई है, अगर उनकी रिपोर्ट लिखी हुई है सुप्रीम कोर्ट तक वो चले जाएंगे, लेकिन आप उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसकी अधिकार जो है उसी अधिकार को लेनी चाहिए, CO के ऊपर होना चाहिए।
हम्म।
अगर कोई गलत जमीन इधर से हस्तांतरण हो जाए, किसी ट्राइबल के जमीन अगर जनरल पर चला गया है, किस आधार पर गया, उस अंचल अधिकारी कौन थे, अगर रिटर भी कर गए उसके ऊपर अगर कार्रवाई हो, 4 कार्रवाई हो जाए, हमें लगता है कि हमारे अंचल सुधर जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और एक चीज, किसी भी जमीन रजिस्ट्री होने से पहले म्यूटेशन क्लियर होना चाहिए जो दूसरे स्टेट पर है।
हम्म। हम्म।
आप बिहार में भी अगर देखेंगे, बंगाल में भी देखेंगे, आप महाराष्ट्र में भी देखेंगे कि अगर आप जिस जमीन को लेने चाहेंगे वो जमीन तब आपको रजिस्ट्री होगी कि जब उसका म्यूटेशन क्लियर रहेगा।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब जिस टाइम आप रजिस्ट्री किए और आपका 24 घंटा के अंदर आपका म्यूटेशन अलाउ हो जाएगा।
हम्म, हम्म।
तो ये कानून हमारे राज्य में भी आने की जरूरत है।
हम्म।
और हम आपके चैनल के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री को करें बोले कि ये बात को ध्यान में रखते हुए इसे कानूनी रूप दिया जाए।
हम्म।
और तब यहाँ के लोग, यहाँ की जनता जिसके पास सोचिए 10 एकड़ जमीन है, उनको पता नहीं है कि मेरा जमीन क्या है, वो नहीं जानते हैं कि हमें इसे रसीद भी क्या काटना है, तो उसके गलत तरीका से उनके वंशज को हटा के आपको ऐसे ऐसे कहानी है हमारे पास, मतलब कहानी बन गए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, वो तो मैं देख रहा हूँ, पूरा पुलिंदा लेके बैठे हुए हैं, पूरा कागज।
जी, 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 आपको हम बता दें कि तमाड़ में एक, एक, एक सौ पैंतालीस एकड़ जमीन, वो तमाड़ एरिया में किसी अल्पसंख्यक की वो जमीन थी, लेकिन वो मुंडाओं ने नाइनटीन उन्नीस सौ तेरह में ले लिया उस जमीन को, डीड बना लिए।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म,
सर्वे जब हुआ, सर्वे होने के बाद वो 32 में क्या है, वो जमीन गैर मजरूआ निकल गया।
हम्म।
लेकिन वो जमीन जब लिए, उनके डीड मेरे पास थे, रैती जमीन थी।
हम्म।
उस टाइम भी यही काम होता था कि किस तरह से इस आधार बना के इसे खत्म किया जाए।
हम्म।
आज वो तबाह हो गया, लेकिन हम लोग 2014-15 में लड़ के उनके हक दिलाए हैं और कुछ जमीन पर उनका खेतीबाड़ी चल रही है।
हम्म। अच्छा, आपको मैं दिखाता हूं, अभी एक बजरा की मैं रिपोर्ट दिखा रहा हूं दादा, आप हम इस बातचीत को और आगे बढ़ाएंगे। आप देखिए, ये Ranchi के बजरा की अभी हम रिपोर्ट दिखाते हैं। Ranchi के बजरा में क्या हो रहा है वो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। असल में Jharkhand में जमीन लूट का खेल जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। पहले सिर्फ भूमाफिया ये काम किया करते थे, लेकिन अब तो पुलिस प्रशासन के अधिकारी ही जमीन लूट के असली खिलाड़ी बन बैठे हैं। देखिए बजरा में क्या हो रहा है इस रिपोर्ट के जरिए। आप बजरा में जारी है जमीन की लूट, दिन रात लगे हुए हैं सैकड़ों मजदूर। प्लॉट पर कराया जा रहा है चार दीवारी का निर्माण। डॉक्टर राजेश कुमार ने किया है जमीन में निवेश। रानी हॉस्पिटल के संचालक हैं डॉक्टर राजेश। जमीन हथियाने के खेल में सुमन ठाकुर की भूमिका अहम। भूमाफियाओं को प्रशासन का संरक्षण। खाता संख्या 119, प्लॉट नंबर 336। इन दिनों हेहल अंचल में जमीन लूट का खेल काफी जोर शोर से चल रहा है। हेहल अंचल के बजरा मौजे में खाता संख्या 119 की प्लॉट संख्या 336 पर दिन रात सैकड़ों मजदूर चार दीवारी का निर्माण कर रहे हैं। इस काम को त्वरित गति से निपटाने के लिए आधे दर्जन ठेकेदार काम में लगे हुए हैं। जानकारों के अनुसार जमीन पर धारा 144 लागू है। इसके बावजूद पुलिस प्रशासन की आंख के सामने ये खेल चल रहा है और प्रशासन मौन है, जो ये साबित करता है कि इस मामले में भूमाफियाओं के साथ-साथ प्रशासन की भी मिलीभगत है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बजरा में राजधानी Ranchi के मशहूर बाल चिकित्सक डॉक्टर राजेश कुमार ने पूरा निवेश किया है। डॉक्टर राजेश कुमार रानी हॉस्पिटल के संचालक हैं और पुलिस प्रशासन में अच्छी पैठ रखते हैं। इस पूरे खेल का मास्टरमाइंड सुमन ठाकुर को बताया जा रहा है। ये वही सुमन ठाकुर हैं जिन्हें अक्सर सत्ता के गलियारे में देखा जाता है। आश्चर्य की बात यह है कि जमीन पर धारा 144 लागू होने के बावजूद न सिर्फ चार दीवारी का निर्माण हो रहा है, बल्कि धड़ल्ले से जमीन की रजिस्ट्री भी कराई जा रही है। यानी कि इस हमाम में सारे के सारे नंगे नजर आ रहे हैं।
हेहल अंचल के बजरा मौजा की खाता संख्या 119 की लगभग 90 एकड़ जमीन की जमाबंदी को प्रशासन संदिग्ध मानता है। इस बाबत तमाम संबंधित लोगों को नोटिस जारी कर उनसे कारण पृच्छा की गई, लेकिन अधिकांश लोग संतोषजनक जवाब दे पाने में विफल रहे। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि जिस जमीन पर लोगों की कई पीढ़ियां गुजर गईं, अब वे उस जमीन को छोड़कर आखिर जाएं तो कहां जाएं? कैमरा पर्सन राजा के साथ आकाश भार्गव, News11 Bharat, Ranchi.
तो आकाश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और सुशांतो दा भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम सबसे पहले आकाश का रुख करते हैं। आकाश, इस जमीन जिसकी हम बात कर रहे हैं वहां अगर जाएं तो क्या नजर आता है, क्या खेल है इस जमीन का, वो भी बताएं दर्शकों को।
जी देखिए, जिस जमीन की हम बात कर रहे हैं ये हेहल अंचल के अंतर्गत आता है और बजरा मौजा के खाता संख्या 119 का ये एक हिस्सा है जिसका प्लॉट संख्या 336 है। दरअसल ये इस जमीन को लेकर के लंबे समय से विवाद चलता आ रहा है। इस जमीन को पर अलग अलग पक्ष हैं जो अपना अपना दावा जताते हैं और इसी बीच दोनों ही पक्षों की ओर से, खासतौर से जो साहू पक्ष है उस पक्ष की ओर से इस जमीन को कई लोगों के बीच बेच दिया गया है। लेकिन अब उस पूरी की पूरी जमीन पर जो है चार दीवारी का निर्माण कराया जा रहा है। इस चार दीवारी के निर्माण के पीछे का क्या खेल है यह समझने की आवश्यकता है। ये इस चार दीवारी का निर्माण कार्य जो कराया जा रहा है यह पुलिस प्रशासन की आंखों के सामने कराया जा रहा है, जबकि कई बार आपत्तियां दर्ज कराई जा चुकी हैं। विभिन्न लोग अपना अपना पक्ष लेकर संबंधित थाने पहुंचते हैं। ये जमीन पंडरा ओपी के अंतर्गत आता है। कई बार लोगों ने पंडरा ओपी में जाकर शिकायत की कि यदि इस जमीन पर यूं ही काम चलता रहा, इसी तरह से चार दीवारी का निर्माण कराया जाता रहा, तो यहाँ कभी भी खून खराबा हो सकता है, विधि व्यवस्था की स्थिति संकट में पड़ सकती है। पंडरा ओपी से अभी लाइव में आने से पहले जो मुझे जानकारी मिली, कई बार पंडरा ओपी ने लिखित रूप से प्रशासन को सूचित किया, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को सूचित किया कि इस जमीन पर धारा 144 लगाई जानी चाहिए, क्योंकि यदि ऐसा नहीं किया जाता है तो लॉ एंड ऑर्डर को खतरा हो सकता है, विधि व्यवस्था को खतरा हो सकता है और यहाँ पर कभी भी कुछ भी अशांति हो सकती है। इसके बावजूद पंडरा ओपी की माने तो अब तक प्रशासन की ओर से धारा 144 से संबंधित कोई भी जानकारी पंडरा ओपी को नहीं है। इसलिए यह बात अब तक कही सुनी ही मानी जानी चाहिए कि जमीन पर धारा 144 लागू है, लेकिन क्योंकि जब भी धारा किसी जमीन पर, किसी प्लॉट पर, किसी भूखंड पर धारा 144 लगाई जाती है, जो कि अमूमन एसडीएम के स्तर से लगाई जाती है, तो इसकी जानकारी संबंधित थाने को दी जाती है ताकि संबंधित थाना यह सुनिश्चित करे कि जो जमीन जैसी है वैसी ही पड़ी रहे, उस पर किसी भी प्रकार की कोई गतिविधि न हो, न ही निर्माण कार्य हो, न ही खरीद फरोख्त हो। तो ये पूरा मामला बेहद पेचीदा अभी बना हुआ है कि वस्तुतः वास्तविक स्थिति है क्या वहां पर और क्यों प्रशासन ने इस जमीन की ओर से अपनी आंखें मूंद रखी है, क्या प्रशासन की इसमें मौन सहमति है, ये सारी चीजें समझना समझना होगा और इसके लिए अभी और भी वर्कआउट करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि यह कोई छोटा मोटा प्लॉट नहीं है, बल्कि इस खाता की अगर बात करें खाता 119 की, तो इसमें एक दो एकड़ नहीं बल्कि पूरे के पूरे 120 एकड़ जमीन का मामला बनता है।
बिल्कुल। हम्म।
यानी कि इस पूरे खाता में 120 एकड़ जमीन निहित है। तो 120 और राजधानी Ranchi के बीचों बीच स्थित है यह जमीन, इसलिए समझा जा सकता है कि इसकी कीमत अरबों खरबों में है। और चूंकि रिंग रोड से सटा हुआ है यह इलाका, इसलिए इस जमीन का वैल्यूएशन और भी ज्यादा बढ़ जाता है। तो इस सारे खेल को समझना होगा और यह समझना होगा कि कैसे सारा खेल चल रहा है।
बिल्कुल। अब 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 देखिए, अब यहाँ पर अब यहाँ पर सुशांतो दा की प्रतिक्रिया मैं लूंगा, अब यहाँ पर सुशांतो दा की प्रतिक्रिया मैं लूंगा।
और मुझे जो जानकारी मिली है इसमें कई
सुशांतो दा देखिए, इसी तरीके के मामले सामने आ रहे हैं और लगातार सामने आ रहे हैं और सामने लेकर के आ रहे हैं, लेकिन फिर से वहीं पर बात आ जाती है कि जिसको एक्टिव होना चाहिए वही एक्टिव नहीं है। एक्टिव यहां पर भूमि सुधार और भू राजस्व सचिव को होना चाहिए, विभाग को होना चाहिए, ईमानदार सचिव साहब को होना चाहिए, लेकिन वही एक्टिवनेस कहां गायब हो जाती है समझ में नहीं आती।
जी देखिए, आप जो देख रहे हैं सौ एकड़ सवा सौ एकड़ जो जमीन है, इस जमीन को अगर आप देखेंगे उनका जमीन जितने हैं उनसे ज्यादा जमीन को भी इन लोग गैर मजरूआ रहे चाहे कोई रहे, सारे जमीन को अपने अंदर कर लेते हैं, बाउंड्री कर लेते हैं, उसके बाद उसे वो चाहे ट्राइबल रहे चाहे किसी का भी जमीन रहे।
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा चीज है कि इसको देखेगा कौन? देखने वाले अगर आंख मूंद लें, अगर जिनके अधिकार में ये आते हैं, जिस जिस अंचल से ये आते हैं उस अंचल में तो आप कोई भी काम, छोटा से छोटा काम बिना पैसा का आप नहीं करा सकते हैं, जो हेहल अंचल है।
हम्म।
आपको इसके लिए छह महीना आपको दौड़ने पड़े सही है, लेकिन आपको ताकत के साथ वो कहेंगे बिना पैसा दिए यहां नहीं होगा काम, आप कुछ नहीं कर सकते मेरा, क्योंकि मेरा साथ साहब है। ये बात है। इसी तरह से जमीन को लूटे जाते हैं। सिर्फ आप यही देख रहे हैं, आप तीन सौ तिरासी खाता का भी आपने दिखाया, तीन सौ तिरासी खाता अशोकनगर का जो पुराना अशोकनगर चौक है वहां से दहना से लेके एकदम लास्ट तक तीन सौ तिरासी खाता है, हम लोग देखें और उसमें बड़े बड़े मकान भी बने हुए।
हम्म।
आप तो पचास एकड़ पर दिखाएं, हम उससे और ज्यादा बता सकते हैं। तो इस हाल है हमारे यहाँ, सारे इस पर जांच होनी चाहिए।
अच्छा।
इन हम बार बार आपके चैनल से भी कहते हैं कि इन लोग जो अपने नाम से जमीन नहीं लेते हैं, इन लोग अपने रिश्तेदारों के नाम से जमीन लेते हैं, पावर ऑफ अटॉर्नी बना के रखते हैं कि बाद में इसे हम ट्रांसफर करेंगे।
हम्म।
इस तरह से जमीन को परचेज किया जाता है और बड़ी लूट है। इस पर अगर जांच करें, हमें लगता है कि Jharkhand का जब से Jharkhand बने हैं सबसे बड़ा घोटाला होगा और जो जो इस पर अधिकारी इस पर रहेंगे वो रिटर्न भी हो जाए, लेकिन उसे जेल जाने की जरूरत है, तब हमारी Jharkhand बचेगी। क्योंकि मेनली बात है कि अगर आदिवासी को बचाना है तो पहला है कि आपको जमीन बचाना है।
हम्म। हम्म।
अगर जमीन रहेगा तभी आदिवासी रहेगा, नहीं तो नहीं रहेगा।
हम्म।
और उनकी जमीन पर अटैक चारों तरफ करते हैं। आपको और पीछे हम थोड़ा ले जाना चाहते हैं कि 1941 से लेके 46 और इधर आपको 31 के बाद देखिएगा आप यहां हर जगह सुनने मिलेगा आपको कि सादा हुक्मनामा के थ्रू हम जमीन लिए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सादा हुक्मनामा होता है क्या?
हम्म।
ये जो पहले जब सीएस से आरएस के में आए हैं तो इन लोग क्या करते थे, जब आरएस में जब जमींदार जब किसी ट्राइबल को अगर बसा दिए, सोचिए, क्योंकि जमीन भी उन्हीं का है लेकिन उनको बसाए कौन? जमींदार।
हम्म।
अगर सोचिए उसको 50 एकड़ दे दिए, लेकिन उसमें क्या है, एक उसके फॉर्म में साइन करा के ठेपा करके रख देते हैं कि 20 साल 30 साल बाद अगर हमारे वंशजों को अगर लगेगा कि ये जमीन लेना है तो उसके खतियान से उसको अलग कर देंगे और उस सादा हुक्मनामा के थ्रू जिनको मन करेगा वो जमीन दे देंगे।
हम्म। हम्म।
ये भी लूट, ये सब लूट पर अगर जांच करें, हमें लगता है कि शहर के बीचों बीच 100 एकड़ ने 500 एकड़ तक मिलेंगे अगल बगल, जो इस तरह से ट्राइबल की अपनी खतियानी जमीन है लेकिन उस पर अधिकार नॉन ट्राइबल की हर बड़े बड़े महल बने हुए।
हम्म।
हमारे Ranchi शहर के बीचों बीच स्टेशन रोड, हम नाम लेके कहना चाहते हैं, पूरे स्टेशन रोड पाहन की प्रॉपर्टी है, पाहन, जिसकी जमीन ना ट्राइबल भी नहीं ले सकते हैं, लेकिन वहां बड़े बड़े महल बने हुए, बड़े बड़े आपको होटल बने हुए, कैसे बने इस पर जांच होनी चाहिए। अगर डरे नहीं सरकार, अगर डर रहे कि मेरे वोट की बात है, हमें लगता है कि ये गलत सोच रहे हैं कि किसी भी सरकार आ जाते हैं वो सोचते हैं कि अगर वहां हाथ देंगे तो हो सके मेरा वोट की नुकसान होगी, लेकिन उसे देने की जरूरत है, क्योंकि आप Jharkhand के मुख्यमंत्री हैं और चाहे कोई भी मुख्यमंत्री है वो Jharkhand के लिए, Jharkhand की जनता उसे चुन के लाए हैं अपने लिए कि हमें कैसे करके उनसे काम मिले।
हम्म। बिल्कुल है, बिल्कुल।
जी, तो इस बात को ध्यान रखने की जरूरत है। कोई भी मुख्यमंत्री रहे अगर जांच करा दे, हमें लगता है कि दूध का दूध का पानी अलग हो जाएगा। जी।
चलिए, तो ईमानदार भू राजस्व सचिव साहब, सचिव साहब, ईमानदार सचिव साहब, देखिए क्या हो रहा है Jharkhand में। आपका एक्शन लेना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है आपका एक्शन लेना। हर CO कहता है कि हमने तो ऊपर दिया है, हम ऊपर देते हैं, हम ऊपर दे रहे हैं। ऊपर कौन है? मैं फिर से अपनी बात दोहरा रहा हूं कि हमारे पास कई ऐसे कागजात हैं जो सवाल खड़े करते हैं। वो सवाल ऐसे हैं जो ईमानदारी और बेईमानी के बीच मुंह बाए खड़े हैं। संभव है कागजात गलत हो सकते हैं, संभव है, हम इसे खारिज नहीं कर रहे हैं, लेकिन सवाल तो हैं और उन सवालों के जवाब भी आने चाहिए। लेकिन हम उन कागजातों को यहां पर नहीं रखेंगे। इसके पीछे का कारण है, इसके पीछे का कारण है विश्वास। Jharkhand की जनता को आप पर बहुत ज्यादा विश्वास है, बहुत ज्यादा विश्वास है, और उस विश्वास के परखच्चे नहीं उड़ने चाहिए, क्योंकि अगर इस बार Jharkhand की जनता का विश्वास टूटा तो शायद ये जनता फिर कभी किसी अधिकारी पर विश्वास नहीं कर पाएगी।
आज के बाद मैं इस मंच से कहता हूं कि मैं हाथ जोड़ करके आपको ईमानदार भू राजस्व सचिव साहब नहीं कहूंगा। आज दोनों हाथ उठा के कहता हूं कि आज से इस मामले का पटाक्षेप होता है। अब ये आपका क्षेत्राधिकार है, ये आपको तय करना है कि आपको इस मामले में कार्रवाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। बाकी जनता जनार्दन है, जनता तय करे कि जो हो रहा है वो सही हो रहा है, गलत हो रहा है। और मैं एक बार फिर से कहता हूं कि हमारी पर्सनल दुश्मनी किसी से नहीं है, हमारी पर्सनल दुश्मनी सिर्फ भ्रष्टाचार से है और भ्रष्टाचार से तो हम जब तक आखिरी सांस है तब तक लड़ते रहेंगे, ये लड़ाई जारी रहेगी। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं। बहुत शुक्रिया सुशांतोदा आपका, बहुत शुक्रिया आकाश आपका, आप जुड़े, आपने तमाम चर्चाओं में हिस्सा लिया। बहुत सारी ऐसी बातें थी जो मैं कहना चाह रहा था, नहीं कह पा रहा था, लेकिन सुशांतोदा कह गए, तो इसलिए एक बार फिर से मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद कुछ और खबरों पर नजर डालेंगे।